दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए निम्मी मौक टेस्ट पर आधारित कुछ बस्तुनिस्ट प्रसंद को लेकर के आए हुए है जो कि 1921 सेशन वालों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है चुकि उनका जो एकजाम अभी एक मार्च से तीन मार्च के बीच होना है अभी तो फिलाल उनका एकजाम लिडिय और प्रैटिकल का है फिर जो नेक्स टेट उनके लिए जो ऑन लाइन का आएगा उस एकजाम के लिए ये काफी हेलफुल भी होगा चुकि ये निम्मी मॉक टेस्ट का ही सारा कोस्टन है हम क्लेक्ट किये हुए हैं और यह जो भी कोस्टन पूछा जा रहा है लगभग इसी से मिलता जूलता है तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और यह स्रीच लगभग आपको पांसो का हम उपलब्द कराएंगे तो पहला कोस्टन जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कहरा है इस सुरक्षा चिन्न का नाम क्या है वाट इज दे नेम ऑफ सेप्टी शाइन इस सुरक्षा चिन्न का नाम बताना है जैसे कि यहाँ पे देखिए चुकि यह सेप्टी चेप्टर से लिया गया है यह वाला कोस् कि यह जैसा कि आप लोग को मालूम होगा कि यह जो है ना हमारे सेप्टी में चार परकार के सुरक्षा चिन होते हैं जैसे चेताबनी हो गया, आवश्यक चिन हो गया, निस्य धक चिन हो गया और एक सुचनात्मक चिन होता है यह हमारे चार परकार के सेप्टी शाइन होते हैं तो इसमें से जो आप यह देख रहे हैं यह आयताकार वाला बॉक्स देख रहे हैं यह आयताकार वाला बॉक्स जो होता यह ग्रीन होता है ग्रीन होगा यह आयताकार बॉक्स जो देख रहा है यह green होता है और green होगा यदि background इसका green होगा यह मेरा क्या information है हमको यह सुचना प्रवायड करवा रहा है तो यह सुरक्षा चिनन इस information sign को बताता है information sign में जिसका background जो आयताकार होगा background का रंग होगा green और यह आइता कार्व में रहता है अभी रही बात जिस चीज को हमको सुचना प्रोवाइड करेगा यह रहेगा आपका वाइट कलर में यह वाइट कलर में होगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं यह उजला है और इसका बैक ग्राउंड आपको ग्रीन कलर में मिलेगा तिस परकार इसका आप्सन जो आपका हो गया डी नंबर अब नेक्स चलिए दूसरे नंबर कोश्चन की और चलते हैं जैसा कि आप दूसरा नंबर कोश्चन को देख पा रहे होंगे कि यह दूसरे नंबर कोश्चन है दूसरा नंबर कोश्चन में जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि यह दूसरा नंबर कोश्चन दूसरा number question में कहता है अगनी का शमन क्या है यहीं अगनी के शमन के बारे में पूछ रहा है कि what is smoothing in extinguishing of fire यह अगनी का समन क्या है इसके बारे में पूछ रहा है कि अगनी का समन क्या है तो देखिए अगनी में इंधन मिलाना दूसरा option है अगनी से इंधन अलग करना तीसरा option है जल का उप्योग करके तापमान कम करना चौथा इसमें है कि अगनी को ऑक्सिजन के आपपूर्ती से अलग करना तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि स्मूत्निंग का अर्थ होता है इसमूत्निंग का अर्थ यहां पे होता है कि अगनी isolate the fire from the supply of oxygen यही अगनी को oxygen के आप पूर्ती से अलग करना यही इसका जोने option number D सही होगा यही यह option number D इस question के लिए सही है अगला चलिए अप लोग यह जैसा कि यह देख लिए थे आप लोग अब यह तीसरे number question क्यों चलते हैं तीसरे number question में कर रहा है निम्न में से भावतिक हानी क्या है यहनि physical hazard के वारे में पूछ रहा है कि यह भावतिक हानिया इसमें कोन है अब देखिए यह भावतिक वर्ड जो इसमें यूज किया गया यह भावतिक वर्ड से संबंदीत है कि कोई भी जो है ना भावतिक परिवर्टन आप समझ लीजिए यहनि कुछ ऐसा परिवर्टन हो रहा है जो कि पूना हम आप क्या कर सकते हैं एक इस्टेश से दूसरे अगर आप एक थोस थोस आइस लिजिए थोस बर्प लिजिए जब आप उसको गर्म करते हैं तो वह जल बन जाता है फिर और जल को जब गर्म करते हैं तो आपका क्या होता है वह वास्प बन जाता है फिर जब वह वास्प को ठंडा करते हैं यह उस गैस को ठंडा किये तो फिर आपका जल बना फिर जल को ठंडा के थोस बन गया बहुतिक परिवर्तन करते हैं तो इसमें जो यह आपका आएगा बाइब्रेशन कि जो आपसन नंबर बी आपका सही है बाइब्रेशन यह बहुतिक आपका हानी कैंतर गताता है नेक्स्ट मुझेगा चौथा नंबर कॉस्टन को देखिए फोर्थ नंबर कॉस्टन की जैसा कि आप देख पारे होंगे फोर्थ नंबर कॉस्टन में क्या करा है नीमन मेंसे अगनी रोधक को उप्योग करने का सही करम क्या है अब यह अगनी रोधक क्या होता है fire extinguisher का जो हम operate करेंगे या यूज करने का सही करम उसका बताना है कि हम किस करम में उसको उपियो करते हैं तो इसका जो करम होता है सरपर्थम आप क्या करते हैं किसी भी चीज को खीचते हैं जब आप fire extinguisher का उपियो करेंगे या निरोधा का उपियो करते हैं तो सर पर थम उसको हम खीचते हैं, खीचने के बाद निसाना लगाते हैं, निसाना लगाने के बाद दवाते हैं, तब हम उसको गुमाते हैं, यह जो आपसन नमबर A जो देख रहा है, यह पहले पूल करेंगे, तब हम एम करेंगे, तब हम उसके बाद क्या करते हैं, स्क्वे नेक्स चलिए नेक्स जो है पाच्मा नंबर कोश्चन देखिए नेक्स्ट पाच्मे नंबर कोश्चन में देखिए क्या कर रहा है पाच नंबर कोश्चन यह पाच्मा नंबर कोशन को देखिए पाच्मे नंबर कोशन में कहा रहा है कि 5S संकल्पना में नीवने में से कौन सा चरद इस्टेंड्राइजेशन को इंगित करता है तो यह जो 5S जो यहां पे लिया गया है तो यह 5S जो jest मिरदूल कौसल का है तो मिरदूल कौसल में 5S का हम लोग परियोग करते हैं तो जो कि 5S मतलब 5S का परियोग करते हैं तो 5S में जो है यहाँ पे इस्टेंटराइजेशन जो है यह मेरे चौथे करम में आता है जो इस्टेप जो आप देख रहे हैं यह इस्टेप 4 के अंतरगत आता है यानि option number यहा una है साट करते हैं 5S concept में पहला सोट होता है यहि स्टेप 1 में सोट करेंगे दूसरे में हम लोग करते हैं 16 और उसको हम लोग करम में सजाते हैं फिर 23 होता है जो 7 साइनिंग करना तब 14 होता इस्टेंटराइजेशन करना और पर incom Makes होता है साइस्टेंड करना इस प्रकार 5S क का मेलिंग होता है तो चलिए यहां पे जो पांच का अंसर होगा होगा वो डी वह और आप आगे नेक्ष्ट देखिए छठा नबर क्वेस्चन का रहा है कि कौन से प्लायर का उप्योग तार के हुग और लूप बनाने में होता है तार के हुक और लूप बनाना है तो कौन सा पलायर का हम यूज करेंगे तार का हुक करा है और लूप भी बनाना है तो तार का हुक और लूप बनाने में हम लोग राउंड नोच पलायर का उप्यूग करते हैं चुकि around notch plier का yourself आप देखेंगे तो सायद इसemey आपको मिलेगा round notch plier इस sep में आपको देखने को मिलेगा round notch plier तो जब इस Orient में होता है इसलिए हम इसका उपयोग करते हैं तार औरतार के hook और loop बनाने में तो का 6 फिलियर है अब अगिन चलिए कहता है सेवन नंबर कोश्चन में कि पिंसर का क्या यूज है पिंसर के उपयोग के बारे में बताना है कि पिंसर का क्या उपयोग है तो पिंसर का उपयोग के बारे में बताना है तो देखिए अकसर आप देखे होंगे मोची के पास गए होंगे आप चपल हो गया या जूता हुता में अगर वो देखते होंगे काटी को जो ने चपल में दी काटी उटी ठुकवाना हो कील ठुकवाना हो तो वो देखेगा अगर कील को उस काटी को निकालने के लिए एक पिंसर का यूज करता है ठीक उसी टाइप में ये पिंसर होता है यनि हम क्या करते हैं, यहाँ से, लकडी में से, पीन तता कील निकालने के लिए, हम लोगी पीनसर का उपयोग करते हैं, यहाँ प्सन नमबर सी आप पुबढ़ क्या होगा, इस कोशिद का शही होगा, next टो लिया, एट नमबर कोश्टन, जैसा कि», eight number question आप लोग को दिखाई दे रहा होगा या देख पारे होंगे कि जैसा कि आप देखे eight number question eight number question में करा है कि इस सड़क सुरक्चा चिन्न का क्या नाम है विखे सड़क सुरक्चा चिन्न भी हम लोग तीन प्रकार के होते हैं उनको तो भी हम करम से देखेंगे आगे हम आपको दिखा भी देंगे पहले इसका उप्सन जानिए कि यह जो आप यहां पे देख रहे हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ यह जो है ना ऑक्टल सेप में जो बना हुआ है इसमें यह आठा किरती में ऐसा कि देख पा रहे होंग आठ नंबर आठ नंबर के बाद हम आपको कुछ सेप्टी शाइन के बारे में बता देते हैं ताकि आप लोग के दिमाग में रहें जैसे कि माल दीजेए भी हम सेप्टी शाइन के बारे में बताए थे कि यह जो हैं कितने परकार के होते हैं चार परकार होते जैसे नीसे धा आत्मक में जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यह गोल है गोल में ही क्रॉस किया हुआ है तो यहां पे जैसे इसका रंग क्या होगा स्वेत प्रिष्ट भूमी पे काला चिन्न होगा यह स्वेत प्रिष्ट भूमी यह जो यह देख रहे हैं इसको प्रिष्ट भूमी बोलते यह स्वेथ होगा और इसके उपर में ये काला चिन होगा ठीक है यह है इसके उपर में हमारा क्या होगा काला चिन होगा और जैसा कि कि अगर आप यह बॉर्डर की बात करेंगे तो यह जो बॉर्डर होता है यह बॉर्डर बॉर्डर आपका होगा रेड कलर का यह याद रखेंगा यह बॉर्डर जो बना हुआ है और यह जो बॉर्डर देख रहे हैं फिर आप नेक्ष्ट देख पा रहे हैं कि जैसे यह मैंड अब जैसे कि अनिवार्ज नभागे रूप में क्या है आपको यहां फिगर दिखा रहा है यानि हम दोग इसंते निले पृष्ट भूमी पर निला पृष्ट भूमी पर निला ऑनिला ऌते दोपि आप को देख पर नेल्मा पर यां पर क्या रहे है यह स्वेट आपका रहेगा चिन नहीं जैसे कि गलप्स का यहां दिखाया थी आपको स्वेट कलर में मिलेगा यह भी गोल ही देख पा रहे हैं ठीक उसी परकार आगे चलिएगा उसी परकार नेक्स्ट जैसे देखे कोई भी चीज चेताबनी होगा किसी भी चीज को अगर यह बॉडर पर पिला प्रिस्ट भूमी यह बॉडर काला रहेगा पिला प्रिस्ट भूमी रहेगा यह यह आपका पिला देखने को मिलेगा और इस पर क्या रहेगा जो भी चीज हमको यह सिंबॉल दिखा रहा है जैसे यह डेंजर का जो दिखा रहा है तो यह काला निसान रहे तो सुचना में देखिए अभी यह क्या हरा प्रिष्ट भूमी रहेगा इसका और जो भी हमको चिन रहेगा वह आपको वाइट रहेगा यह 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 बैक्ग्राउंड हरा अब कर दोगा हो लोगो यहां रोड में देखिए इस तरह यह सब मेंडूरि इसप यह सब आप अकसर देखेंगे प्रिया तो कभी इस तरह देखते होंगे आप लोग यह वाला यह सब क्या मैं रिटी अनि वार्ज चिन्न शीरी अंत्र गताता है आप यह जो देख रहे होंग यह चेताबनी है, जब आप रेलवे क्रोसिन करते होंगे, तो यह रोड पर देखिएगा, यह लिखता है, और यह यहां पर देखिए, इसकुल को देखिए, यहां, तो इस तरह यह रहेगा, अगेन, यह तो हर कोई जानते हैं, इनफार्मेशन, इनफार्मेशन में जो है न, इसमें क्या रहता है दिल्ली की धर है बॉंबई की धर उसका डायरक्शन दिया हो रहेगा सुचना बताएगा एरो के त्वहरा नेक्स चटी आप फिर अभी देखिए अभी जैस्ट हम अभी चर्चा किये थे आपको कि 5S कंसेप्ट को जैसा के भी हमने चर्चा किये थे उसी क समझीएगा कि यहां पर यहां role रहे है अभी कभी करते नीमें लखा वर रहता है दुसरे जगह पर तिसरे जगह पर आप sign जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यह sign लिखा हुआ है तिसरे पे देखेए ये तिसरे पी यहां पे जो ये तीन तिसरे step में sign है ये और चोथे में देखेए यहां पे standardization है और पाच्मा यहां देखेगा पाच्मा sustained ये चोथा हो गया ये पाला हो गया ये दूसरा हो गया इसको भी करम याद रखेएगा आपको एक जामे पूछेगा तब बता सकते हैं नेक्स चाहिएगा अब नेक्स पॉस्टन क्यों चलते हैं जैसा कि अभी आपको हम दिखा चुके हैं आप पीछे हो करके भी देख सकते हैं जैसे मूल स्रेणी में सचेतक चिन के पश्च भाग का रंग क्या होगा यानि आपको कह रहा है कि बैक ग्राउंड का कलर ओफ वार्निंग शाइन चेतावनी वाला चेतावनी में बैक ग्राउंड का कलर कैसा आपको देखने को मिलेगा अभी जश्ट हम आपक हम लोग क्या करते हैं इस पर पीले पर जैसे यह डेंजर का साइन है तो काला दिखाएंगे ओके ओप्सन नंबर शी इसका शही होगा दस नंबर को देखिए दस नंबर को शर्में कराई बिद्दूत उपकरण में लगी अगनी है तु कौन सा अगनी समन का परियोग क्या ज विद्दूत में जब कोई भी आग लगता है था हम है लोन टाइप का यूज करते या इसी जगह पे आपको मेलेगा सी टीशी कारवन टेट्राक्लोराइड भी ले सकते हैं अगर है तो है लोन लगाएगा अगर सी लोन नहीं है तो सी टीशी लिखा हुआ रहेगा कारवन ट है कौन सी है जो गर्मी पैदा करती आफसिस निप्तान विद्धी तो तो हगर्मी पैदा करेगा तो वह खाद डालना होता है कम पोजिटिंग थिक है तो वह क्या होगा शाद डालना जो आपसंद नंबर बी लोको क्या है शही है नेक्स चाहिए 12 नंबर 12 नंबर कोशन में कह रहा है कि दूएं से सुरक्षा के लिए किस ब्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण का उपयोग किया जाता है जी कि डबल पी का हमेशा फुल फॉर्म पूछता है तो इसका फुल फॉर्म होता है प्रेस्नल प्रोटक्टिव एक्यूपमेंट जिस वैसा उपकरण जो किसी ब्यक्ति की सुरक्षा करता है उसी को हम लोग कते है प्रेस्नल प्रोटक्टिव एक्यूपमेंट तो वही बोलता है धुएं से सुरक्षा के लिए जैसा कि देख पाने हमको दुआं से सुरक्चाप करना हो तो हम क्या लगाएंगे नोज मास्क लखाएंगे नाक कवच अभी जैसे कोरोना चल रहा है तो आप लोग मास्क लगाते हैं तो अप सन्नामर डिश रही है अगें चलिए 13 नंबर 13 नंबर में कहता है कि फुल फॉर्म बिढ़ाएस का फूल फॉर्म क्या होता है छुकि भारतिया बिद्दूत से सब्बंदित कुछ नियम बनाता इसलिए इसमें बइस में पूल फॉर्म होता है भी अप इंडियन इस्टेंडर इसका फूल फॉर्म होता है आपका राइट कहता है कि भारी भार उठाने और अस्थान्तित करने के लिए किस पधति का उप्योग यूजित जाता है यह नेक्स्ट ऑफशन चलते आपको 14 का इधर दिखाएंगे यह 14 का उपस्टन है तो हम भारी भार को उठाने के लिए जो है जो है और अस्थांतरित और उठाने के लिए हम लोग किरेन और स्लिंग का उपयोग करते हैं किरान और सिलिंग का जो option नंबर भी शही है अगें चलिए 15 नंबर को संद कहता है कि 15 नंबर को संद को दिखिएगा आप लोग 15 नंबर को संद में कहता है आग बुझाने में इस्टॉर्विंग क्या है आग बुझाने में एक इस्टॉर्विंग वर्ड होता है वो क्या चीज बारे में पूछ रहा है तो आग बुजाने में इस्ट विंग का अर्थ यह होता है कि जल का उपयोग करके तापमान कम करना हम लोग यहां क्या करते हैं री मुविंग फ्यूल एलिमेंट फ्रॉम दा फायर जो यहां पर आप सब्सक्राइब आप लोग देख पा रहे हैं तो अभी आप लोग देखते होंगे कि कोरोना का समय चल रहा है जब भी आप मोलूल जाएंगे तो आप अपने को नीचे लगाएंगे है तो आपक कि क्या होता है इस से बस Candac vet से यह आप भी कोरोना काल चल रहा है तो आप देखेज़ सेंटाइजर आप यूज करते हैं तो वह ज comics यह चलिए जो दिखा रहा हा क्या कहता है अफसिष्ट निप्टान विधी कौन सी है जो बहुत सारी उर्जा बचाती अफसिष्ट कह रहा है अफसिष्ट निप्टान विधी कौन सी है जो बहुत सारी उर्जा बचाता है तो बहुत सारा उर्जा बचाने का एक ही साधन है recycling पूरन चक्रन है पूरन चक्रन करके हम क्या कर सकते हैं बहुत सारे उर्जा को बचा सकते हैं जो option number B आपको क्या है तो सही है तो दोस्तों आज 17 question objective करा चुके tools और shiftika next day और इसके आगे objective को देखेंगे और इस तरह हम लगभग आपको 500 objective करा देंगे ताकि जो आपका first year का भी जो exam होने वाला है March में online CBT उसमें आपको इससे बाहर question पूछे गहीं नहीं